Friends, आज मैं आपके साथ तीन टिप्स शेयर करने वाली हूँ। मिल्क रिलेटेड है कि आप आ, क्या आपके मिल्क पे भी आ, मलाई नहीं आती है मोटी, तो उसका टिप मैं दूंगी। और आप मलाई को किस तरह से निकालें तो आपका घी अच्छा निकलेगा और किस तरह से आपको मलाई को निकालना है, तो मैं तीन टिप इस वीडियो में बताऊंगी, तो आप पूरा एंड तक देखिएगा तो भी आपको अच्छे से पता चलेगा। ये प्रोसेस मैं खुद फॉलो करती हूँ, वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आप लोग भी ये फॉलो करें। और आप तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे मैं करती हूँ।
Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूं।
टिप नंबर वन में मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने दूध पे मोटी मलाई कैसे ला सकते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, तो हमें करना चाहिए कि जो भी मिल्क आपके घर आता हो, मैं काउ मिल्क यूज़ करती हूँ, आप बफेलो मिल्क भी ले सकते हैं। यहाँ पे उसको हमें गर्म करना है। आप चाहे सुबह गर्म करें या शाम को गर्म करें। गर्म करने के बाद, ठंडा करने के बाद उसको फ्रिज में हमें रख देना है बिना उसको यूज किए। अगर आप यूज करते हैं तो मलाई अच्छी नहीं पड़ेगी, अगर आपने उस मिल्क को यूज़ नहीं किया है तो आपकी मलाई बहुत अच्छी पड़ेगी। तो आप उसको फ्रिज में रख दीजिए और फ्रिज में हल्का सा जो जिससे भी आप ढकते हैं उसको थोड़ा सा हल्का सा हटा के रखिएगा। उसके बाद अगर आप रात में रखते हैं तो सुबह आप देखेंगे कि उस पर बहुत अच्छी है, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी काउ मिल्क में इतनी अच्छी मलाई पड़ी हुई है। तो यहाँ पे मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये मैंने देखी है आप कितनी अच्छी इतना मलाई इसमें पड़ी हुई है, आप देख सकते हैं। ये काउ ये काउ का मिल्क है। अगर यहाँ पे बफेलो मिल्क होता तो और मोटी मलाई होती। तो मैं इसी तरह से अल्टरनेट मिल्क को यूज़ करती हूँ। जो मिल्क आज मैं गर्म करती हूँ उसको मैं कल यूज़ करती हूँ, इसका मैं आ, मलाई निकाल लेती हूँ। तो अगर आपको भी ऐसी मलाई आ, निकालना है तो आप यही टिप फॉलो करें तो आपकी भी अच्छी मलाई बनेगी। सेकंड टिप यह है कि आप अगर मलाई को दूध से निकालते हैं तो उसको हमें फॉक की हेल्प से निकालना चाहिए। तो उससे क्या होता है कि हमारी मलाई अच्छे से निकल जाती है और मलाई के अंदर दूध भी नहीं जाता है। आप देख सकते हैं मैं इसी तरह से मलाई को निकालती हूँ फॉक की हेल्प से। जैसे आ, पूरा अच्छे से ले लेती हूँ और फिर एक एक करके, क्योंकि फॉक होता है तो उसमें होल होता है तो दूध भी हम मलाई के अंदर नहीं जाता है। तो ये टिप भी आप फॉलो कर सकते हैं। टिप थ्री में हम आपको बताएंगे कि अगर हम मलाई निकालते हैं और अगर हम जिस बॉक्स में हम मलाई रख रहे हैं उस बॉक्स में अगर हम पहले से थोड़ा सा कर्ड डाल देते हैं, तो यहाँ पे मैं आप देख सकते हैं मैं कर्ड ले रही हूँ। यहाँ पे मैंने सबसे पहले कर्ड डाला है, उसके बाद जो मैंने मलाई निकाला था ये इस मलाई को मैं इसके अंदर डालूंगी। ये स्टोर करने वाला बॉक्स है, इसमें हम मलाई स्टोर करते जाएंगे। जब हम घी बनाएंगे तो इसमें से बहुत सारा बहुत अच्छा घी निकलेगा, क्योंकि दही डालने से मलाई में जामन लग जाता है पहले से ही, इसलिए घी अच्छा निकलता है। ये दादी और नानी ऐसा ही करती थी पहले, मैंने देखा था, तो वही टिप आपके साथ मैंने शेयर किया है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे ये तीनों टिप बहुत ही काम के लगे होंगे। अगर आपको पसंद आए हैं तो इसको शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलें और लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स फैमिली में, ताकि वो भी इस टिप्स को यूज़ कर सकें। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन इसी रहे।
आपको मिलता।
तो मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye friends, good day, take care, stay home.